हेलो व्यूअर्स, उम्मीद है आप सब खैरियत से होंगे। तो आज मैं आपसे prothiaden tablet के बारे में इंफॉर्मेशन शेयर करने जा रहा हूँ, जिसका सॉल्ट नेम है dothiepin और ये मार्केट में आपको 25 mg से लेकर 75 mg की स्ट्रेंथ में इजीली मिल जाती है। ये एबिट कंपनी की है, antidepressant है, यानी कि डिप्रेस लोगों को depression के जो शिकार होते हैं ज़्यादातर डॉक्टर उनको प्रिस्क्राइब करके देते हैं। ये एक prescription drug है, डॉक्टर की prescription के बगैर इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। और इसका इस्तेमाल किन किन मरीज़ों में किया जाता है, इसके यूजेस क्या होते हैं और इसको इस्तेमाल करने का तरीका क्या होता है और इसको इस्तेमाल करते हुए कौन से कॉमन और मुमकिन SIDE EFFECTS होते हैं जो कि सामने आ सकते हैं और इसकी PRECAUTIONS क्या होती हैं, यानी कि इसको इस्तेमाल करने से पहले कौन सी एहतियातें हैं जो कि आपको पता होनी चाहिए कि क्या क्या एहतियात करनी चाहिए। ये सब कुछ मैं आपको इस वीडियो में बताने जा रहा हूँ, तो मेरी वीडियो आप एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन के बटन को ज़रूर दबाएँ ताकि मेरी हर नई वीडियो जो कि health and drugs के रिलेटेड होती है वो सबसे पहले आप तक पहुँच सके। Prothiaden tablet जिसका ताल्लुक tricyclic antidepressant से है, ये ऐसी अद्वियात होती हैं जो कि ब्रेन में जाकर उन केमिकल्स के लेवल को बेहतर करती है जो केमिकल्स depression करते हैं, यानी कि आपके लो मूड का सबब बनते हैं, आपका जिसकी वजह से depression के मरीज़ों में देखा गया कि मूड बहुत ज़्यादा अपसेट रहता है, किसी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं लेते, वो इन केमिकल्स की वजह से होता है क्योंकि उनके ब्रेन में ये केमिकल्स का लेवल सही तरीके से मेंटेन नहीं हो पा रहा होता है, जिसकी वजह से वो depression में चले जाते हैं। तो prothiaden का इस्तेमाल उन मरीज़ों में इसलिए किया जाता था कि उनके ब्रेन में जो केमिकल रिस्पॉन्सिबल होते हैं उनके मूड को बेहतर करने के या depression को दूर करने के लिए, उनके केमिकल्स केमिकल्स के लेवल को मेंटेन करने के लिए, बढ़ाने के लिए ज़्यादातर डॉक्टर prothiaden जैसी टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। जहाँ तक इसके यूजेस की बात की जाए तो इसका इस्तेमाल ज़्यादातर डॉक्टर उन मरीज़ों में करते हैं जिनको Anxiety का मसला होता है। Anxiety मुख्तलिफ सिचुएशन की वजह से होती है। वो लोग जो इंटरव्यू देने जाते हैं तो इंटरव्यू देने से पहले उनको ख़ास किस्म की Anxiety होती है, दिमाग में टेंशन होती है, उस टेंशन की वजह से बाद लोगों को बहुत ज़्यादा पसीना आता है, हार्ट बीट तेज़ हो जाती है और इवन उनके हाथ पाँव कांपना शुरू हो जाते हैं, यानी कि एक ख़ास किस्म का डर होता है इंटरव्यू से पहले। तो उसको इन सब जो सिचुएशन होती है उसको Anxiety कहते हैं। तो उसको कंट्रोल करने के लिए ज़्यादातर डॉक्टर prothiaden जैसी टैबलेट का इस्तेमाल करते हैं। इसके अलावा वो बच्चे जिनके एग्ज़ाम्स आने वाले होते हैं तो एग्ज़ाम्स के पहले उनको ख़ास किस्म का खौफ होता है, हार्ट बीट तेज़ होती है या पसीना आना शुरू हो जाते हैं, या बहुत ज़्यादा बाज़ बच्चों को तो डायरिया हो, हो जाता है, पेशाब ज़्यादा ज़्यादा आने लग जाता है। ये तमाम ऐसी सिचुएशन है जो कि Anxiety की तरफ इशारा कर रही होती है। तो इन सिचुएशंस को कंट्रोल करने के लिए, सिम्टम्स को कंट्रोल करने के लिए prothiaden जैसी टैबलेट का इस्तेमाल किया जाता है। और वो लोग जो पब्लिक में स्पीक स्पीच करते हैं और बाज़ लोग जो स्पीच करने से डरते हैं, पब्लिक इंटरेक्शन से डरते हैं, तो उन लोगों में यूजुअली इसका इस्तेमाल किया जाता है।
नंबर पर इसका इस्तेमाल उन मरीज़ों में किया जाता है जो Depression का शिकार होते हैं। Depression को आप इस तरह डिफ़ाइन कर सकते हैं कि वो लोग जिनका मूड बहुत ज़्यादा अपसेट रहता है, आ, वो, वो किसी भी चीज़ में इंटरेस्ट नहीं लेते, किसी भी एक्टिविटीज़ में इंटरेस्ट नहीं लेते, यानी कि एंजॉय वाली चीज़ जो होती है, ज़िंदगी को एंजॉय करने वाली, वो उनकी ज़िंदगी से चली जाती है। सैडनेस, मायूसी का शिकार होते हैं और अपने आप से, अपनी ज़िंदगी से तंग आ चुके होते हैं। उनको कोई रास्ता नज़र नहीं आ रहा था ज़िंदगी में, हर तरफ से अंधेरा अंधेरा नज़र आ रहा होता है। यानी कि एक मायूस इंसान के लिए, उसकी मायूसी को दूर करने के लिए ज़्यादातर डॉक्टर इसका इस्तेमाल करते हैं। Depression के मरीज़ जिनको बहुत ज़्यादा लंबे अरसे तक ये मसला चल रहा होता है, वो Depression में चले जाते हैं। तो उन मरीज़ों को Depression से निकालने के लिए या उनकी ज़िंदगी को बेहतर बनाने के लिए ज़्यादातर डॉक्टर Prothiaden जैसी टैबलेट इस्तेमाल करते हैं, ताकि उनको मूड्स के बेहतर किया जाए, उन केमिकल्स के लेवल को ब्रेन में बेहतर किया जाए जो इन सब चीज़ों के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं, उनके मूड स्विंग्स को कंट्रोल करते हैं और ये उनकी उनकी जो ज़िंदगी में नॉर्मल ज़िंदगी से वो एक तरफ चले जाते हैं, उनको दोबारा नॉर्मल ज़िंदगी में ले लेके आने में बहुत ज़्यादा मदद करती हैं Prothiaden जैसी टैबलेट। तो डॉक्टर इसलिए उन मरीज़ों को प्रिस्क्राइब करके देते हैं जो Depression का शिकार होते हैं, जिनमें ये सारे अलामत पाए जाते हैं, तो उनके लिए ये टैबलेट बहुत ज़बरदस्त समझी जाती है। इसके साथ साथ वो लोग जिनको दिमागी टेंशन होती है और दिमागी टेंशन की वजह से उनको आ, सही तरीके से नींद नहीं आती, आ, से, तो उन मरीज़ों में भी डॉक्टर यूजुअली प्रिस्क्राइब करके देते हैं ताकि उनकी उनको उनके जो टेंशन के लेवल है उसको थोड़ा कम किया जाए और उनकी जो नींद में जो रुकावट बन रही है टेंशन, उसकी रुकावट को दूर किया जाए। और ये दूसरे अल्फाज में ये कह सकते हैं कि उनके दिमागी सुकून के लिए भी इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। जहाँ तक Prothiaden tablet की डोजेज की बात की जाए कि इसका इस्तेमाल कैसे करना चाहिए, तो इसका इस्तेमाल हमेशा डॉक्टर की हिदायत के मुताबिक ही करना चाहिए, क्योंकि एक prescription drug है और डॉक्टर के prescription के बगैर इसका इस्तेमाल नहीं करना चाहिए। लेकिन वो लोग जिनको Anxiety का मसला है तो वो इसका इस्तेमाल ट्वेंटी फाइव एम जी से स्टार्टिंग डोज, लो डोज से स्टार्ट कर सकते हैं और ऐसा ऐसा इसके डोज बढ़ा सकते हैं फिफ्टी एम जी तक। इसका इस्तेमाल कितने अरसे तक करना चाहिए, कितने ड्यूरेशन तक करना चाहिए, ये आपको इसकी जो कंप्लीट इन्फॉर्मेशन है या इसकी जो रिकमेंडेशन है वो आपको बेहतर आपके डॉक्टर ही बता सकते हैं कि आपको इसको कितना अरसे तक इस्तेमाल करना चाहिए। क्योंकि ये जितने antidepressant होते हैं, ये ख़ास तौर पर Depression के मरीज़ों में इसका इस्तेमाल कम अज़ कम छः महीने से एक साल तक कराया जाता है, क्योंकि अगर छः महीने से पहले अगर इसका इस्तेमाल आप छोड़ते हैं तो इससे ये होता है कि Depression दोबारा वापस आ सकती है। तो उन उन इम्कानात को कम करने के लिए डॉक्टर इसका इस्तेमाल छः महीने से लेकर एक साल तक करा सकते हैं। तो इसको इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से लाज़मी मशवरा करें, कंसल्ट करें, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें।
Prothiaden tablet इस्तेमाल करते हुए कुछ मुमकिन और कॉमन SIDE EFFECTS सामने आ सकते हैं। और मुमकिन और कॉमन SIDE EFFECTS में ये कि आपकी ये दिल की धड़कन में इजाफ़ा कर सकती है और धुंधलापन आ सकता है आंखों के आगे, मुंह खुश्क रह सकता है, आपको Constipation यानी कब्ज़ रह सकती है। इसके साथ साथ बहुत ज़्यादा Drowsiness हो सकती है यानी नींद बहुत ज़्यादा आ सकती है। तो वो लोग जो ड्राइविंग करते हैं या हैवी मशीनरीज पर काम करते हैं वो इसका इस्तेमाल बड़े एहतियात से करें। और इसको इस्तेमाल करते हुए देखा गया कि ब्लड प्रेशर भी लो हो सकता है। तो वो लोग जो जिनको ब्लड प्रेशर का मसला है या लेटे हुए हैं तो जैसे ही वो पोजीशन चेंज करते हैं तो पोजीशन चेंज करते हुए काफ़ी ज़्यादा एहतियात से काम करें, क्योंकि पोजीशन चेंज करते हुए यानी कि अगर आप लेटे हुए हैं तो फौरी तौर पर खड़े होते हैं तो आपको ये चक्कर जिसकी वजह आपको इसकी वजह से चक्कर आ सकते हैं और आप गिर सकते हैं। तो इन चीज़ों का आपको ख्याल रखना चाहिए Prothiaden tablet इस्तेमाल करते हुए। बिल्कुल आखिर में मैं उन लोगों की बात करता हूँ जिनको Prothiaden tablet इस्तेमाल करते हुए काफ़ी ज़्यादा एहतियात से काम लेना चाहिए। तो उन लोगों में सबसे पहले वो लोग जिनको Prothiaden या इससे रिलेटेड किसी किसी भी इंग्रेडिएंट से किसी भी किस्म की Allergy है तो उन लोगों को चाहिए वो इस टैबलेट का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। अगर वो करना भी चाहते हैं तो पहले अपने डॉक्टर से लाजमी कंसल्ट करें, मशवरा करें, उसके बाद ही इसका इस्तेमाल करें। इसके बाद मैं उन लोगों की बात करता हूँ जो बहुत ज़्यादा Alcohol का इस्तेमाल करते हैं, बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते हैं। तो वो लोग जो बहुत ज़्यादा ड्रिंक करते हैं, Alcohol का इस्तेमाल करते हैं, उनको चाहिए कि Prothiaden इस्तेमाल करते हुए Alcohol का इस्तेमाल बिल्कुल ना करें। इसका इस्तेमाल सख्ती से मना किया जाता है कि Alcohol का इस्तेमाल Prothiaden के टैबलेट को लेते हुए बिल्कुल नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर इसका इस्तेमाल आप करते हैं तो ये आपके लिए ख़तरनाक साबित हो सकती है। तीसरे नंबर पर इसका इस्तेमाल उन लोगों को फौरी तौर पर बंद कर देना चाहिए जिनको जिनके ये सिम्टम्स में बेहतरी नहीं करती, उल्टा यानी कि उनके सिम्टम्स को बदतर करती है। कहने का मतलब ये अगर आप इसका इस्तेमाल करते हैं और आपको अपने आप को नुकसान पहुंचाने के ख़यालात आते हैं, सुसाइड करने के ख़यालात आते हैं, तो फौरी तौर पर इसका इस्तेमाल आप बंद करें और अपने डॉक्टर से जाके मिलें। इसके बाद इसका इस्तेमाल वो औरतें बिल्कुल ना करें या करने से पहले अपने डॉक्टर से लाज़मी मशवरा करें जो प्रेग्नेंट हैं और breastfeeding करा रही हैं। कि अगर आप प्रेग्नेंट हैं और breastfeeding करा रही हैं तो इसके इस्तेमाल करने से पहले अपने डॉक्टर से लाज़मी मशवरा करें, कंसल्ट करें, उसके बाद ही Prothiaden जैसी टैबलेट का इस्तेमाल करें। तो उम्मीद है आपको मेरी वीडियो पसंद आई होगी और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। अगर आप इस वीडियो से रिलेटेड कोई भी सवाल पूछना चाहते हैं, क्वेश्चन पूछना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं, मैं कोशिश करूँगा।